रोहा के वगुरीगुडी में 300 बीघा जमीन में नगांव कृषि विज्ञान केंद्र ने नई यांत्रिक पद्धति के जरिए धान रोपण का शुभारंभ हुआ। असम कृषि विश्वविद्यालय के निर्देश पर कृषि विज्ञान केंद्र नगांव के तत्वावधान में रोहा महकमा कृषि विभाग के अधीनस्थ वगुरीगुडी स्थित तीन तीन सौ बीघा जमीन में यांत्रिक पद्धति के जरिए प्रथम बार खाली धान रोपण कार्य का शुभारंभ किया। साथ ही नगांव कृषि विज्ञान केंद्र के प्रमुख तथा प्रधान विज्ञानी डॉक्टर निरंजन डेका ने बताया कि इस पद्धति से धान रोपण करने पर समय कम लगने के साथ ही खर्च भी कम होता है और कतारबद्ध रोपण किया जा सकता है। इस पद्धति से रोपण करने पर खेत में दवाई छिड़काव करने में सुविधा होने के साथ ही धान के पौधे को ज्यादा फैलने में सुविधा होती है। साथ ही डॉक्टर निरंजन डेका ने कहा कि असम के कृषक वर्ष में केवल एक ही खेती करने की जो प्रवणता है उसे दूर कर वर्ष में एक ही जमीन में दो तीन खेती कर सकते हैं और इस उद्देश्य से उन्नत प्रजाति का धान रोपण किया गया है और इसी जमीन में नई टेक्नोलॉजी के जरिए सरसों के टी एस छत्तीस, टी एस अड़तीस और टी एस सड़सठ नंबर प्रजाति के खेती कर लाभान्वित हो सकते हैं। साथ ही नई यांत्रिक पद्धति के जरिए धान रोपण कार्यक्रम में कृषकों के साथ नगांव कृषि विज्ञान केंद्र और कृषि विभाग के अधिकारियों ने भी धान रोपण किया। धान रोपण कार्यक्रम में रोहा मीन महाविद्यालय के डीन डॉ प्रदीप भूनिया, रोहा महकमा कृषि विभाग अधिकारी S D O Binita Varman, senior A D O Jyoti Varman, farm संचालक धीरेन नाथ सहित नगांव कृषि विज्ञान केंद्र के विज्ञानी, रोहा महकमा कृषि विभाग के अधिकारी, कर्मचारी और कृषक उपस्थित थे। सोयल खेतान, रोहा।